हेलो फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन लिए चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छह नंबर देखिएगा। Nobody will want to play, कोई भी खेलना नहीं चाहेगा, इन हिज टीम, उसकी टीम में, if he does not treat people kindly, कोई भी उसकी टीम में खेलना नहीं चाहेगा अगर वह अपने लोगों को, वह लोगों को काइंडली यानी प्यार से ट्रीट नहीं करेगा तो। मुझे लग रहा है सेंटेंस तो सही लग रहा है, फिर भी एक बार बाकी वाले चेक कर लेते हैं। इफ ही विल, दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताता हूं आप लोगों को, इफ वाले पोर्शन में आप अगर विल लगाते हैं इट इज एरर। याद रखना, इफ वाले पार्ट में, एज सून एज वाले पार्ट में और व्हेन वाले पार्ट में। व्हेन ही विल गलत है, as soon as he will गलत है। आपको याद रखना है इफ वाले पोर्शन में विल नहीं आएगा, बी तो डेफिनेटली गलत है। इफ वाले में आप देखिए डज नॉट आया है, चला लेंगे हम, right. Nobody will treat people kindly, कोई भी लोगों को काइंडली ट्रीट नहीं करेगा अगर वो खेलना नहीं चाहता उसकी टीम में। The sense, the sentence doesn't make any sense, sentence का कोई मीनिंग निकल के नहीं आ रहा है। कौन लोग ट्रीट नहीं करेंगे और कौन लोग टीम में खेलेंगे, सेंटेंस का मीनिंग नहीं है। Nobody will want to treat people, लोग ट्रीट ही नहीं करना चाहते। अब बताओ इस सेंटेंस का कोई मीनिंग है क्या? अरे भाई लोगों को ट्रीट करने की बात कहां से आई? सिंपल है, कोई भी खेलना नहीं चाहेगा उसकी टीम में अगर वह काइंडली लोगों को ट्रीट नहीं करेगा। ट्रीट करने का मतलब है उनसे व्यवहार करना, काइंडली मतलब दयालुता से, प्यार से। सो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर हो जाएगा आपका A for apple. Hello friends, स्वागत है आपका Digital tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों एक बहुत ही प्यारी सीरीज objective general english, लगातार चलती हुई सीरीज, लगातार करती हुई सीरीज को हम बिल्कुल आप लोगों के लिए लेके आए हैं। शानदार सीरीज है और दोस्तों वीडियो सोल्यूशन है, इसे हम प्योरली वीडियो सोल्यूशन कहते हैं, objective general english एक बुक का। दोस्तों वीडियो सोल्यूशन इसलिए जरूरी रहता है कि आपको एक एक चीज अच्छे से क्लियर होती है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आज की मिठाई यानी आज का इंग्लिश वर्ड देखते हैं। दोस्तों आज का इंग्लिश वर्ड है फ्री बूटर। फ्री बूटर किसे कहते हैं? समवन हु टेक्स स्पॉइल्स और प्लंडर एज इन वॉर, यानी कि भैया लूट करके सामान ले जाने वाला। वॉर हो गया, युद्ध हो गया, और युद्ध के बाद बहुत सारा सामान है आपका, वो आप चुरा के लूट के लेके जा रहे हो, आपने उस स्पॉइल्स को और प्लंडर को उठा लिया है, सामान उठा लिया है, आप क्या हो? फ्री बूटर हो। सो फ्री बूटर आपको नया वर्ड मिला है। आपको क्या करना है दोस्तों, इस पर इंग्लिश का एक सेंटेंस लिखना है कमेंट बॉक्स में, मजा ही आ जाएगा। चलिए दोस्तों, लंबी चलती हुई सीरीज को और आगे बढ़ाने का समय आ गया है। क्वेश्चन नंबर हमारे सामने आ चुका है सेवन। द प्रीस्ट रेड, प्रीस्ट ने पढ़ा, क्या पढ़ा? The dying man the couplets. दोस्तों मुझे लगता है कि टू तो बिल्कुल नहीं आएगा, और डायरेक्ट डाइंग मैन कैसे कनेक्ट कर दोगे आप? फॉर द डाइंग मैन यहां नहीं लगाओ। पहले तो ये बताओ मेरे को प्रीस्ट ने पढ़ा क्या? रेड द कपलेट्स, कपलेट्स को पढ़ा, कहां से पढ़ा? फ्रॉम द स्क्रिप्चर्स। किस लिए पढ़ा? फॉर द डाइंग मैन। तो एक्चुअली में इसका जो बेस्ट आंसर है वो रहेगा डी। ये सेंटेंस एकदम कनेक्ट कर रहा है, प्रीस्ट ने पढ़ा, क्या पढ़ा? कपलेट्स पढ़ा, कहां से पढ़ा? स्क्रिप्चर्स पढ़ा, किसके लिए पढ़ा? डाइंग मैन के लिए पढ़ा। सो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का आंसर हो जाएगा डी फॉर दिल्ली। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। आई डू नॉट अंडरस्टैंड, मैं तो समझ ही नहीं पाता। To whom she is talking, to whom she is talking कभी भी सेंटेंस में क्वेश्चन के फॉर्मेट में नहीं आएगा। Who she is talking to, अब मुझे बताओ हु के साथ कैसे सेट करोगे? और हु तो वैसे भी सब्जेक्टिव के लिए आता है, यहां तो आंसर ऑब्जेक्ट वाला चाहिए, तो हु भी नहीं आएगा, ये भी गलत हो जाता है। आई डू नॉट अंडरस्टैंड, मेरे को नहीं पता। Whom she is talking about, किसके बारे में वह बात कर रही है? She is talking about whom, यानी whom she is talking about, यही सही है, बाकी सब गलत है। I do not understand whom she is talking, और फिर आपका प्रेपोजिशन मिसिंग है, गलत हो गया है। सो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर बी फॉर बॉम्बे हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, समझना ध्यान से, देखिएगा। द बॉय रिग्रेटेड, बॉय ने रिग्रेट किया दैट विद अ प्लास्टिक। अब बताओ मुझे दैट के साथ ये सेंटेंस डायरेक्टली कनेक्ट ही नहीं हो रहा। स्ट्रक्चर का सीक्वेंस सही होना चाहिए, जिस चीज के लिए जो चीज कनेक्टेड है वो उससे कनेक्ट होनी चाहिए। अभी देखते हैं कैसे। द बॉय रिग्रेटेड, रिग्रेट का मतलब होता है पछतावा करना। सो बॉय ने पछतावा किया that he had spent a greater part of his vacation in the chair, chair में निकाला, ठीक है, chair with a plastered leg. बताओ चेयर की प्लास्टर्ड लेग थी क्या? ऐसे नहीं बनते भाई सेंटेंस। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों सी नंबर क्वेश्चन को। With a plastered leg, plastered leg के साथ द बॉय रिग्रेटेड दैट, बॉय ने रिग्रेट किया यानी कि पछतावा किया, that he had spent a greater part of his vacation. देखिए विद अ प्लास्टर्ड लेग के साथ द बॉय नहीं लगा सकते, आपको ऐसा समझना पड़ेगा कि यहां पे ऐसा हो सकता था the boy with the plastered leg, the boy with the plastered leg, ये फिर भी संभव था। या तो यहां due to a plastered leg या ऐसा कुछ होता तो शायद हम कनेक्ट करते। With a plastered leg a boy, मतलब बॉय के साथ कोई चीज लेकर आए, ऐसा नहीं है। सेंटेंस बनेगा the boy with a plastered leg, वो जो लड़का जिसका लेग प्लास्टर हो चुका था उसने रिग्रेट किया, यानी क्वेश्चन नंबर नाइन का डी फॉर दिल्ली हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चीज को ध्यान रखना है आपको। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ।
In 37 bomb blast, 37 bomb blast में fortunately only 5 lives were lost. ये कहना चाह रहा है कि बहुत ही अच्छी बात है कि 5 लोग मर गए। दोस्तों बिल्कुल गलत लग रहा है ये सेंटेंस, ऐसा लग रहा है कि 5 लोग मरने को ये सौभाग्यशाली बात कर रहे हैं। इन 37, uh, बॉम्ब ब्लास्ट, 37 बॉम्ब ब्लास्ट में only 5 lives were fortunately lost. अब कोई भी चीज अगर लॉस्ट होगी तो फॉर्चुनेटली लॉस्ट कैसे होगी? ये सौभाग्य की बात है कि वो चीज गुम गई। कैसे भाई, गलत है ना। आप जो एडवर्ब लगा रहे हो उसका पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो सही जगह हो। पोजीशन अगर गड़बड़ कर गया तो भैया सेंटेंस गड़बड़ कर गया। बहुत जरूरी है एडवर्ब का सेंटेंस में कहां प्लेसमेंट है। इन फॉर्चुनेटली 37 बॉम्ब्स, बॉम्ब्स जो थे वो फॉर्चुनेटली लगाए गए क्या था, बिल्कुल गलत है। सेंटेंस की शुरुआत में लगा लिया। फॉर्चुनेटली 37 बॉम्ब ब्लास्ट हुए लेकिन केवल इतने ही लॉस्ट हुए। ये बिल्कुल सही कर रहा है। ये पूरी बात फॉर्चुनेट की बात है, सौभाग्य की बात है कि केवल 5 ही मरे, ज्यादा नहीं मरे, राइट। सो क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर हो जाएगा डी फॉर दिल्ली। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 11 देखें जरा क्या कह रही है। She is annoyed, she is annoyed with you, वह तुमसे परेशान है, ठीक है। You ought not to tell her secrets to her mother. अब देखना देखना, वो तुमसे परेशान है अभी और ये कह रहा है कि तुम मत बताना। अरे भाई अभी परेशान क्यों है, तुमने बता दिए हैं, वो तुम्हें बताने नहीं चाहिए थे, यही कह रहे हो ना आप। सी वो ये कह रहा है कि ऑट नॉट टू टेल, मतलब उसको नहीं बताना, ये तो सेंटेंस कनेक्ट ही नहीं होना। ये सेंटेंस पास्ट में है तो ये कार्य, जैसे मान लो मैं तुमसे परेशान हूं, मैं तुमसे अनॉय हो गया हूं, चिड़चिड़ा हो गया हूं या मुझे गुस्सा आ रहा है, तो तुमने कोई काम मुझसे पहले कर चुके होंगे तभी तो इस बात पे गुस्सा आ रहा है। ध्यान से देखना मेरी बात को। She is annoyed with you, वह तुमसे बहुत ही ज्यादा नाराज है, परेशान है। You ought not to have told her secrets, तुम जो सीक्रेट्स ने तुमने बता दिए वो तुमको नहीं बताने चाहिए थे, राइट। सो यहां पे आ जाएगा ऐसा। सो क्वेश्चन नंबर बी का आंसर 11 का बी होना चाहिए। बाकी भी पढ़ लेते हैं। She is annoyed with you, यहां तक तो ठीक है। यू ऑट टू टेल, तुमको बता देने चाहिए थे, तुम बता चुके हो इसलिए तुम गलत हो गया ना, तुम्हें बताने नहीं चाहिए थे पहले। You not to have this this this. आपको याद होगा हैव टोल्ड तब लगाते हैं जब काम हो चुका होता है। ये काम हो चुका है, इसके बाद ये परेशान है। क्वेश्चन नंबर 11 का बी फॉर बॉम्बे आ गया। चलिए लिए चलता हूं दोस्तों आज के लास्ट क्वेश्चन पे। It is the best time, it is the best time, it is the best time, कोई दिक्कत नहीं है। It is the best that, ये तो गड़बड़ी लग रहा है। That she could do for me, it is the best which she could do for me. आपको एक चीज बता दूं दोस्तों, बेस्ट से पहले द आना चाहिए, इसलिए गलत है। बेस्ट एक सुपरलेटिव डिग्री है, अगर मेरी बात को समझ रहे हैं आप, सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव है, राइट। और अपना ये नियम है कि जब भी, मैं बता देता हूं कब, जैसे मान लो कभी एनी लिखा हुआ मिल जाए, ओनली लिखा हुआ मिल जाए, सेम मिल जाए, सुपरलेटिव डिग्री मिल जाए, इन सभी के साथ आपको एज रिलेटिव प्रोनाउन दैट लगाना होता है, विच या व्हाट नहीं आता है। It's the best that she could do for me, यानी ये आ जाएगा सी। बेस्ट एक सुपरलेटिव डिग्री है, इसके साथ हु या विच या वेयर ऐसा नहीं लगाते, दैट का प्रयोग करना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहां हमारा एक और अध्याय समाप्त हो जाता है। एक वीडियो और होगा और इस चैप्टर को खत्म कर देंगे, एक्सरसाइज तो खत्म हो ही जानी है। इसके बाद दोस्तों वोकैबुलरी स्टार्ट होगी, तो आप इसी तरीके से बने रहिए, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करिए। Thank you and take care.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.